नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का exampathfinder में। यहाँ आपके लिए latest jobs, government exams, admissions और रिलेटेड अपडेट्स लेकर आते हैं। आज की जो वीडियो वो होने वाली है reet के बारे में। reet जैसा कि आप जानते हैं राजस्थान टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट। तो मैं आज आपको बताऊंगा reet के बारे में पूरा अच्छे से कि एग्जाम होता क्या है, कैसे अप्लाई करना है, उसकी एलिजिबिलिटी क्या है, फीस कितनी है, जो भी चीज़ें हैं, जो भी आपके डाउट है reet के बारे में मैं सबको जानूंगा। तो reet अभी कुछ पिछले कुछ दिनों से काफ़ी न्यूज़ में चल रहा है, उसके खिलाफ प्रोटेस्ट हो रहा है। तो क्योंकि जो उनका रिक्रूटमेंट का एक पैटर्न है वो चेंज हो रहा है, तो उसके खिलाफ बहुत सारी चीज़ें हैं जो न्यूज़ में चल रही हैं पिछले एक दो साल से। तो जैसे कि आप हर स्टेट में टी ई टी होता है, जैसे यूपी टेट होता है, फिर एच हरियाणा टेट होता है, तो पहले राजस्थान का भी टेट ही होता था। अब जो इसका नाम बदल के रख दिया गया है reet, यानी कि, अ, राजस्थान एंट्रेंस एलिजिबिलिटी टेस्ट जो था वो कर दिया गया इसको अब। तो ये है जो स्टेट लेवल कॉम्पिटिटिव एग्जाम है जो कि कंडक्ट कराया जाता है board of secondary education Rajasthan द्वारा, जिसको हम बी एस ई आर भी बोलते हैं। तो दो reet ना लेवल वन होता है, लेवल टू होता है। लेवल वन जो है वो कक्षा पाँच, एक से लेकर पाँच तक होता है और, अ, जो कक्षा छः से लेकर आठ तक होता है वो लेवल टू होता है। तो reet जैसा कि आप नाम से समझ रहे होंगे, ये एक एलिजिबिलिटी टेस्ट है टीचर बनने के लिए। अगर आप राजस्थान में टीचर बनना चाहते हैं तो आपको ये टेस्ट पास ही करना पड़ेगा, तभी आप राजस्थान में गवर्नमेंट टीचर बन सकते हैं। अब बात करते हैं एम्प्लॉय मतलब अप्लाई कैसे करना है इसको। तो अप्लाई करने के लिए आपको जो उनकी ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ जाना पड़ेगा और वहाँ जाने के बाद ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म पर जब आप क्लिक करेंगे तो फिर register, register and generate fees चालान, उसके बाद अपनी नेसेसरी जो डिटेल्स हैं वो डालेंगे और फिर कंप्लीट रजिस्ट्रेशन जैसे कंप्लीट होगा आपका यूज़र नेम और पासवर्ड आपको मिल जाएगा। फिर एप्लीकेशन फॉर्म भर रहे हैं और एप्लीकेशन फॉर्म भरने का जो फीस होती है वो भरते हैं। अब बात करते हैं फीस कितनी होती है। अगर आप reet का एक लेवल कोई भी या तो लेवल वन या लेवल टू भरते हैं तो पाँच सौ पचास रुपये होती है। अगर आप लेवल वन और लेवल टू दोनों भरते हैं तो सात सौ पचास रुपये होती है। ये लेवल इसकी इसकी फीस हो गई। उसके बाद अब बात करते हैं कि क्वालिफिकेशन क्या क्या है। तो पहले देखते हैं कि, अ, लेवल वन की जो कक्षा, अ, जो क्लासेस फर्स्ट से लेकर फाइव जो reet लेवल वन उसकी क्या होती है। सबसे पहले कि आपका सीनियर सेकेंडरी और इक्विवेलेंट यानी कि आपका ट्वेल्थ में पचास परसेंट या उससे अधिक मार्क होने चाहिए। उसके बाद अगर आप डी एक डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन होता है जिसको हर स्टेट में अलग अलग जगहों पर कुछ और नाम से भी जाना जाता है, तो अगर आप वो डिप्लोमा कर रहे हैं तो आप सेकंड ईयर फाइनल ईयर में होने चाहिए। उसके बाद आप बात करते हैं कि दूसरी क्या है, अगर आप बी एल एड कर रहे हैं तो आप फोर्थ ईयर में होने चाहिए, फाइनल ईयर में यानी कि। अगर आप second year diploma in special education कर रहे हैं तो भी आप सेकंड ईयर फाइनल ईयर में होने चाहिए। अगर आप डी एल एड या फिर कहीं कहीं जगह इस नाम से कुछ और भी जाना जाता है तो आप उसे पास करने के बाद भी दे सकते हैं। तो सीधी बात यह है कि आपका ट्वेल्थ में पचास परसेंट या उससे अधिक होना चाहिए। उसके अलावा आप जो भी कोर्स कर रहे हैं, आप डी एल एड कर रहे हैं या फिर डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन कर रहे हैं या बी एल एड कर रहे हैं, तो इन सारे में आप फाइनल ईयर में अपीयरिंग या पास आउट होने चाहिए। तो ये हो गई इसकी एलिजिबिलिटी, अब बात करते हैं बीएड जो कैंडिडेट्स हैं, बीएड कैंडिडेट लेवल वन के लिए एलिजिबल नहीं है, तो ये बहुत बड़ा पॉइंट है। जो बीएड कैंडिडेट्स हैं वो लेवल टू के लिए एलिजिबल है, लेवल वन के लिए एलिजिबल नहीं है। अब एज लिमिट की अगर बात करें तो मिनिमम एज जो इसकी रिक्वायर्ड है वो तो अठारह वर्ष है। अब रिलैक्सेशन क्या क्या है, जनरल के लिए तो चालीस वर्ष है maximum age, S C S T की रिलैक्सेशन बी दस साल यानी कि अठारह से पचास वर्ष हो जाएगी। मेल ई डब्ल्यू एस के लिए पाँच साल का यानी कि अठारह से पैंतालीस हो जाएगी। फीमेल ई डब्ल्यू एस के लिए दस साल का रिलैक्सेशन तो अठारह से पचास हो जाएगी उनकी भी। अब सिलेबस की बात करते हैं, इसमें चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागोगी आता है, मैथमेटिक्स, लैंग्वेज वन, लैंग्वेज टू, आपको दो लैंग्वेज चूज करनी पड़ती है, एनवायरमेंटल साइंस। तो ये बात आ जाती है कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन होते हैं डेढ़ सौ और नंबर ऑफ मार्क्स भी डेढ़ सौ होते हैं। अब बात करते हैं लेवल टू जो रीट होता है सिक्स टू एट वाला, उसमें क्या क्या आता है, चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोगी इसमें आता है लैंग्वेज वन आता है, language two, mathematics and science, ये सिर्फ मैथ्स और साइंस के टीचर होता है। अगर आप सोशल साइंस के टीचर बनना चाहते हैं उनके लिए सोशल साइंस आता है। तो नंबर ऑफ क्वेश्चन इसमें भी डेढ़ सौ होते हैं और नंबर ऑफ मार्क्स भी डेढ़ सौ होते हैं। अब बात करते हैं कि क्वालिफाइंग परसेंटेज कितनी रहती है, आपको क्वालिफाई करने के लिए कितना लाना पड़ता है। जनरल के लिए आपको साठ परसेंट लाना पड़ता है, एस सी एस टी के लिए आपको अगर पचपन परसेंट नॉन टी एस पी को और टी एस पी वालों को छत्तीस परसेंट, ओ बी सी की बात करते हैं, O B C, S C, M B C, E W S इनको पचपन परसेंट, एक्स सर्विसमैन पचास परसेंट, पी डब्ल्यू डी जो है यानी कि पर्सन विद डिसेबिलिटी जो होते हैं उनको चालीस परसेंट, सहारिया जनजाति को छत्तीस परसेंट। तो ये था मिनिमम आपको कितने क्वालिफाइंग मार्क्स लाने पड़ेंगे। अगर आप अदर स्टूडेंट अदर स्टेट के हैं, जैसे आप अगर मान लीजिए राजस्थान में आप यूपी से हैं, हरियाणा से, किसी भी स्टेट से, तो आपको जनरल कैटेगरी माना जाएगा। टाइप ऑफ क्वेश्चन जिसमें तो एमसीक्यू होते हैं, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, और जो क्वेश्चन पेपर आता है बाइलिंगुअल होता है, हिंदी इंग्लिश दोनों में आता है, और पेपर ऑफलाइन होता है। अब बात करते हैं जो इसका सर्टिफिकेट मिलेगा, आप रीट अगर आपने क्वालिफाई किया है तो वो कितने दिनों तक वैलिड होगा, वो लाइफ टाइम के लिए वैलिड होता है। आपने एक बार अगर रीट क्वालिफाई कर लिया तो आप ज़िंदगी भर, यानी कि आपको अब आप एलिजिबल हैं टीचर बनने के लिए। उसके बाद जो एग्जाम होता है, ये तो एलिजिबिलिटी टेस्ट हो गया, जब टीचर की भर्ती आएगी तो वो अलग एग्जाम होगा, आप उसमें बैठने के लिए एलिजिबल हैं आप, तो आपको एग्जाम दूसरा निकालना पड़ेगा। उसके बाद बात करते हैं इसके बेनिफिट्स क्या है। After qualifying this exam you will be eligible for REET final exam for the primary level one and level two. जैसा मैंने बताया कि अगर आप ये एग्जाम दे लेंगे उसके बाद ही जो गवर्नमेंट टीचर का एग्जाम होगा उसको आप दे पाएंगे। तो ये था, मैंने आपको रीट के बारे में सारा कुछ बता दिया। अब अगर आपको कोई भी डाउट है, जैसे यहाँ लोगों ने अपना डाउट पूछा है, तो आप अगर डाउट है आप इस इवेंट का जो डिस्क्रिप्शन है community dot exampathfinder dot com हमारी जो वेबसाइट है उसका डिस्क्रिप्शन में उसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा यूट्यूब वीडियो के में। आप वहाँ जाएंगे तो इस पर जब रिप्लाई सेक्शन में जाएंगे तो आप यहाँ रिप्लाई कर पाएंगे। आप कोई भी आपका क्वेश्चन है आप वहाँ पुटअप कर सकते हैं। आपके कोई भी डाउट है, किसी भी तरह की कोई इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए आप यहाँ पर पुटअप कर सकते हैं। आप हमारी जो टीम है वो आपको पूरी पूरी सहायता करेगी। आई होप अब मैंने वीडियो में आपको सारा कुछ समझा दिया हो। Thank you so much video का आखिरी तक देखने के लिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी दबाएं ताकि कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ। Thank you so much.